Welcome to class number 38। हम पढ़ रहे हैं Number System को और ये चार टॉपिक हम उसमें से कवर कर चुके हैं। आज हमें देखना है divisibility rules को। तो कुछ खास नंबर्स के डिविजिबिलिटी रूल होते हैं जो हमें पता होने चाहिए अगर हम उन क्वेश्चंस को सॉल्व करना चाहते हैं तो। अब ये डिविजिबिलिटी रूल जो है काम कहाँ कहाँ पर आएगा? जब आप रिमाइंडर निकालना चाहेंगे तब ये काम आएगा, प्लस जब आपको मिसिंग डिजिट निकालनी होती है तब भी हमारा डिविजिबिलिटी रूल काम आता है। तो शुरू करते हैं, एक एक करके हम सबके रूल देखेंगे और उससे एसोसिएटेड क्वेश्चन सॉल्व करते जाएंगे। सबसे पहले आता है डिविजिबिलिटी बाय 2 टू द पावर एन और 2 टू द पावर एम। मतलब 2 की कोई पावर है और या 5 की कोई पावर हो, तब हम उन नंबर्स का डिविजिबिलिटी कैसे निकालेंगे। तो पहले हम यहाँ पे साइड में लिखते जाते हैं। अगर मैं बोलूँ 2 टू द पावर 1, यहाँ पे लिख लेते हैं 2 to the power 2, 2 to the power 3, 2 to the power 4 और एंड सो ऑन, ऐसे नीचे पावर चलती जाएगी। यहाँ पे मैं अ, अ, अलग रंग से लिख देता हूँ 5 की पावर्स को, तो 5 to the power 1, 5 to the power 2, 5 to the power 3 और यहाँ पे 5 to the power 4 and so on. नीचे पावर उसकी ऐसी चलती जाएगी। तो हम कितने डिजिट्स को चेक करते हैं? तो अगर 2 की पावर 1 है, मतलब अगर हम 2 से किसी नंबर को डिवाइड करना चाहें तो हम कौन से डिजिट देखते हैं? एक डिजिट देखते हैं, वो सबसे लास्ट वाली। तो पावर अगर 1 है तो हम डिजिट देखेंगे कितनी? 1। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं? Number of digits. Number of digits से मतलब कितना भी बड़ा नंबर मुझे दिया हो, अगर मुझे चेक करना है कि वो 2 से डिविजिबल है या नहीं, तो मैं सिर्फ उसकी यूनिट डिजिट को देखता हूँ, मतलब एक डिजिट मुझे देखनी होती है। सेम चीज चलती है 5 के साथ भी। अगर मुझे देखना है कि 5 से कोई नंबर डिविजिबल है या नहीं, तो मैं सिर्फ उसकी लास्ट डिजिट चेक करूंगा। तो जितनी पावर होती है उतनी डिजिट हम यहाँ पे चेक कर रहे होते हैं। यही लॉजिक नीचे भी चलता जाएगा। अगर 2 की पावर 2 है, मतलब अगर 4 की मुझे डिविजिबिलिटी देखनी है तो मुझे नंबर ऑफ डिजिट 2 देखनी पड़ती है, लास्ट की 2 देखनी पड़ती है। सेम चीज चलती है 5 के साथ भी। अगर 5 की पावर 2 है तो मुझे उस नंबर की सिर्फ लास्ट की 2 डिजिट देखनी होगी। ती-, 2 की अगर 3 पावर है, मतलब 8 से अगर मुझे किसी नंबर को डिवाइड करना हो तो 3 की पावर है, इसलिए 1 2 3, मैं 3 डिजिट देखूंगा। सेम 5 की पावर 3 के लिए भी चलेगा। उसी तरह से 2 की पावर अगर 4 हो, मतलब अगर मुझे 16 से डिविजिबिलिटी चेक करनी हो तो मैं लास्ट की 4 डिजिट देखूंगा, क्योंकि यहाँ पे पावर 4 है। सेम चीज चलेगा 5 की पावर के साथ भी। तो ये तो इंडिविजुअल नंबर्स थे। अगर 2 की पावर, मतलब 2 से अगर चेक करना हो, 4 से चेक करना हो, 8 से करना हो, 16 से करना हो, या 5 से चेक करना हो, 25 से करना हो, 125 से करना हो, 665 से, 625 से करना हो, तब आप जो पावर दिख रही है इनमें उतनी ही पावर की लास्ट डिजिट को आप देखते हैं। पावर अगर 1 है तो पूरे नंबर की मैं सिर्फ लास्ट डिजिट देखूंगा। यही कंसेप्ट हम यूज करते हैं डिविजिबिलिटी में।
अब इनसे जुड़े हम क्वेश्चंस को सॉल्व करके देखते हैं। फाइंड रिमाइंडर व्हेन इतना बड़ा नंबर मुझे दिया है, इसे डिवाइड करना है मुझे 32 से। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इस 32 को प्राइम फैक्टराइज करूँगा। तो जब हम इसे प्राइम फैक्टराइज करेंगे तो हमें पता है 2 की पावर 3 होती है 8, उसमें एक पावर और जोड़ेंगे 2 की पावर 4 हो जाएगी 16 और 2 की पावर 5 हो जाएगी 32। तो 32 जो होता है वो है 2 की पावर 5। अब मुझे इस नंबर को 32 से डिवाइड करना है, मतलब 2 की पावर 5 से डिवाइड करना है। तो आप मुझे बताइए इस पूरे बड़े नंबर की मैं कितनी डिजिट चेक करूं? तो आप बोलेंगे 2 की पावर 5 है, इसलिए आप बाकी की डिजिट को छोड़ो, आखिरी की 5 डिजिट को आप चेक कर लो। तो यहाँ पे अगर मैं देखूं तो 1 2 3 4 5, 0 से लेके 2, बस इतनी डिजिट मुझे चेक करनी है डिवाइड करके, उससे मुझे पता चल जाएगा कि 32 से पूरी तरह से डिवाइड होगा या नहीं, या कितना रिमाइंडर बचेगा। तो ये हमारा फायदा होता है रूल्स का। इतना पूरा नंबर हमें यहाँ पे नहीं डील करना पड़ेगा, सिंपली लास्ट की 5 डिजिट हमें यहाँ पे डील करनी पड़ेगी। अब हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। 0 का तो कोई मतलब नहीं पहले, तो नंबर हमारे पास बचा अल्टीमेटली 1 1 1 ट्रिपल वन टू। अगर यहाँ पे कोई और डिजिट होती, मान लेते अगर 5 लिखा होता, तब हम लिखते 5 1 1 1 2, उस पूरे नंबर को लेते। तो यहाँ पे हमारे पास बचा है 1 1 1 2, और इसे मुझे डिवाइड करके देखना पड़ेगा आप 32 से। अब इसमें क्या करेंगे, या तो फिजिकली से आप डिवाइड कर लीजिए नॉर्मल तरीके से, या अगर कुछ कॉमन निकल रहा हो तो वो फैक्टर्स को आप हटा दीजिए। जैसे यहाँ पे मुझे दिख रहा है 12, यहाँ पे 32, तो 4 से तो ये होना ही चाहिए। तो सबसे पहले हम इसे सिंप्लीफाई करके देखते हैं। 4 से 2 बार जाएगा 8 हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा 31, तो 7 बार जाके 28 और फिर 3 हमें देगा तो वो जाएगा 8 बार। अब नीचे कितना बचेगा, यहाँ पे 4 से डिवाइड करेंगे तो 8 बार बचेगा। अभी भी ये मुझे, अ, 78 आ रहा है, मतलब ये 2 से, अ, 4 से तो नहीं, 2 से डिवाइड हो जाएगा, तो इसे हम 2 से और सिंप्लीफाई कर देते हैं। ये एक बार, यहाँ से 3 बार, यहाँ से 9 बार, यहाँ से हमारे पास बचेगा 4 बार। अब यहाँ पे जितने फैक्टर्स आपने हटाए हैं, गलती ना हो इसलिए हम उसे ऊपर साइड में लिख देते हैं। यहाँ पे हमने उसे कितने से सिंप्लीफाई किया था, इसे जब हमने सिंप्लीफाई किया था तो पहले हमने 4 से डिवाइड किया था, फिर इस वाली स्टेज पे हमने 2 से डिवाइड किया, तो 4 इंटू टू एट हमारा अभी मल्टीप्लाइंग फैक्टर बचा है, जो आंसर आएगा उसमें हम इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। अब बचा 139 अपॉन फोर, तो इसे हम डिवाइड करके देख लेंगे। 139 डिवाइडेड बाय 4, 3 टाइम्स जाएगा 12 देगा, 1 और 9 बचेगा, 4 बार जाएगा 16 बच जाएगा, बचेगा कितना 3। तो 3 रिमाइंडर मुझे यहाँ से मिल रहा है, लेकिन चूंकि यहाँ पे हमने 8 को जो कॉमन फैक्टर थे वो हटाया था, तो इस 8 से मुझे इस रिमाइंडर को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा।
तो थ्री जो रिमाइंडर आया मल्टीप्लाई बाय जो मल्टीप्लाइंग फैक्टर आपने बाहर निकाला था, ये हो जाएगा चौबीस। तो चौबीस रिमाइंडर हमारा बचेगा। ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। तो ये तरीका है divisibility रूल का। प्लस यहाँ पे जो हम चीज़ कर रहे हैं, कॉमन फैक्टर निकाल रहे हैं, ये चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए। क्योंकि यहाँ पे एक्चुअल नंबर्स को हमने डिवाइड नहीं किया, 139 बाय फोर जो है इसको हमने डिवाइड किया, तो इससे हमने रिड्यूस किया। इस फ्रैक्शन को जिसे हमें ओरिजिनली डिवाइड करके रिमाइंडर निकालना था, उसे हमने कॉमन फैक्टर हटा के उस फ्रैक्शन को रिड्यूस किया। कितने से रिड्यूस किया? टोटल आठ से। तो दोनों के जो मल्टीप्लाइंग फैक्टर थे वो कितने थे? आठ। अब जो रिड्यूस्ड फ्रैक्शन था उसका हमने रिमाइंडर निकाला, इसलिए ये रिमाइंडर आपका आंसर नहीं हो जाएगा। ये तो रिमाइंडर है जब फ्रैक्शन को रिड्यूस करके आपने निकाला था, इसमें आपको क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जो फैक्टर आपने पहले से ही अलग कर दिए थे। तो ये चीज लास्ट स्टेप में आपको याद रखनी है, मल्टीप्लाई करना, अदरवाइज आपसे गलती हो जाएगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे हमें इस नंबर से रिमाइंडर निकालना है 125 को डिवाइड करके। तो अगेन अगर मैं यहाँ पे देखूँ 125 को जब हम प्राइम फैक्टराइज करेंगे तो ये हमें देगा फाइव क्यूब। तो इसका मतलब कि इस पूरे नंबर को मुझे डिवाइड करना है फाइव क्यूब से। अब जब पाँच की पावर आ रही है तो मैं पूरे नंबर को नहीं डिवाइड करूंगा, मैं रूल को अप्लाई करूंगा कि यहाँ पे अगर तीन मुझे पावर मिली है तो इस नंबर की मुझे कितनी डिजिट चेक करनी पड़ेगी, लास्ट की तीन डिजिट। बस इतना मेरे पास अब कैलकुलेशन का पार्ट बचा। तो मैं 910 को डिवाइड करूंगा 125 से या 5 क्यूब से। तो पहले हम देख लेते हैं कुछ फैक्टर यहाँ पे मिल रहे हैं क्या। हमें पाँच दिख रहा है यहाँ पे, तो पाँच अट्ठारह बार नब्बे देगा और दो से दस मिल जाएगा। यहाँ पे पाँच पच्चीस बना देगा, तो one eighty two upon twenty five. Side में हम लिख लेते हैं कि हमने किस मल्टीप्लाइंग फैक्टर से इसे रिड्यूस किया, तो हमने पाँच से इसे रिड्यूस किया। अब अगर इस नंबर को देखूं तो और कुछ कॉमन निकल नहीं रहा, फिजिकली मुझे डिवाइड करना पड़ेगा। 25 से अ, अगर मैं सिक्स टाइम्स देखूं तो वन फिफ्टी जाएगा, सेवन टाइम्स जाएगा वन सेवेंटी फाइव। तो वन सेवेंटी फाइव के बाद कितना नंबर बचेगा, कितना रिमाइंडर बचेगा वहां पे, सात। सात रिमाइंडर बचेगा जब आप वन एटी टू को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे, तो सेवन मुझे मिला। अब ये तो रिड्यूस फ्रैक्शन का था, ओरिजिनल फ्रैक्शन का क्या होगा जब मैं उसे डिवाइड करूंगा, तो जो हमने मल्टीप्लाइंग फैक्टर निकाला था उससे हम इसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें मिलेगा थर्टी फाइव। यही हमारा आंसर हो जाएगा। दूसरी बात, रिमाइंडर में एक चीज़ और आपको पता होनी चाहिए, जो रिमाइंडर निकलता है वो हमेशा वो हमेशा अपने जो डिवाइजर है उससे छोटा होना चाहिए। तो चाहे यहाँ पे थर्टी फाइव देखें तो वन ट्वेंटी फाइव से कम था, ऊपर हमने ट्वेंटी फोर निकाला तो वो भी थर्टी टू से कम था। अगर किसी वजह से डिवाइजर जो है, जो रिमाइंडर है वो ज़्यादा आ जाए, तब हम उसे एक बार और डिवाइड करके उसे हम रिड्यूस कर देंगे, क्योंकि रिमाइंडर हमारा छोटा आना चाहिए। तो अभी तक के क्वेश्चन में ऐसी प्रॉब्लम नहीं आ रही है, पर जब हम रिमाइंडर थ्योरम करेंगे तो वहाँ ये प्रॉपर्टी हमें देखने को मिलेगी। अभी के लिए आपको ये सीखना है कि टू की पावर और फाइव की पावर से डिवाइड करने का क्या रूल है, किस तरह से करते हैं। प्लस जब हम डिवाइड कर रहे होते हैं तब हमें इस मल्टीप्लाइंग फैक्टर का बहुत ध्यान रखना होता है। लास्ट स्टेप में हमें उसे मल्टीप्लाई करना ही करना है। अब हम देखते हैं दोनों की मिक्स्ड डिविजिबिलिटी को, मतलब जब टू की पावर भी कुछ हो और फाइव की पावर भी कुछ हो। अब यहाँ पे दोनों जगह एन लिखा है, एक काम करते हैं, इस फाइव वाले को हम बना देते हैं एम। तो फाइव की पावर है एम और टू की पावर है एन, ताकि वो अलग अलग आपको पावर दिखे। ऐसा ना हो कि आप उसे सेम समझ लें। अगर सेम मान लेंगे तो वो तो टेन की पावर में काम करने लग जाएगा, तो वो तो और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा। लेकिन हम बात कर रहे हैं डिविजिबिलिटी, जब टू की कोई पावर हो मल्टीप्लाई में फाइव की कोई पावर, इससे हमें डिवाइड करना हो। इसका तरीका ये होता है, हमें निकालना पड़ता है मैक्सिमम मैक्स किसका, टू की पावर है एन, फाइव की पावर है एन, एम। इनमें से जो भी हमें मैक्सिमम होगा, चाहे एन हो या एम हो, हम उतनी डिजिट को कंसिडर करेंगे। तो ये जो पावर्स हैं इससे हमें नंबर ऑफ डिजिट मिल रही होती है। जैसे ऊपर हमने देखा था टू की जितनी पावर या फाइव की जितनी पावर, उससे हम उतनी डिजिट को हम चेक कर लेते थे। अब जब दोनों मल्टीप्लिकेशन में होंगे, मतलब टू की भी कोई पावर है नीचे और फाइव की भी कोई पावर है, मतलब जिस नंबर से आप डिवाइड कर रहे हैं उसमें टू की भी पावर है और फाइव की भी पावर है, सिर्फ इन्हीं दोनों की पावर है और कोई नंबर उसमें इन्वॉल्व नहीं है। तब हम क्या करेंगे, इन दोनों की पावर्स में से जो मैक्सिमम हमें पावर होगी उतनी नंबर ऑफ डिजिट्स को हम कंसिडर करेंगे। इस चीज को आप एग्जाम्पल से समझिए। हमें रिमाइंडर निकालना है इस नंबर का जब हम इसे 40 से डिवाइड करेंगे। तो अगर मैं यहाँ पे 40 को देखूं, 40 क्या होता है, एट इंटू फाइव एटी, मतलब टू की पावर थ्री और फाइव की पावर वन। तो अब मुझे यहाँ पे ये देखना है कि कितनी डिजिट्स को मुझे मुझे कंसिडर करना है। तो ऊपर रूल था कि दो या पाँच की पावर्स में से जो मैक्सिमम हो उतनी डिजिट को आपको कंसिडर करना है। तो यहाँ तीन पावर है, यहाँ पांच पावर है, मतलब मुझे तीन डिजिट्स को कंसिडर करना है बस। मुझे सिर्फ यहाँ पे तीन डिजिट को कंसिडर करना है। तो दोनों में से जो मैक्सिमम होगी उसे हम देखेंगे। अब हमें मिलेगा 112, इतना ही डिजिट हमें चेक करना है। 112 को मुझे डिवाइड करना है 40 से। तो अगर दो बार जाएंगे तो 80 हो जाएगा और बचेगा कितना, उसमें 30 जोड़ के 110 और दो मतलब 32। यहां से रिमाइंडर मुझे मिलेगा 32।
बत्तीस चालीस से छोटा है तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो जो सीखने वाली बात थी कि कोई भी ऐसे नंबर जब आपको दिए हों जिन्हें अगर हम प्राइम फैक्टराइज करें तो दो और सिर्फ पाँच की पावर हमें मिले, दो की पावर हो और पाँच की पावर हो, बस इसके अलावा और कोई नंबर हमें वहाँ पे, कोई प्राइम नंबर हमें वहाँ पे नहीं दिखे, तब ऐसे नंबर में हम टू या फाइव की जो मैक्सिमम पावर होती है उतनी नंबर ऑफ डिजिट्स को कंसिडर करते हैं। अब हम देखते हैं कुछ खास तरह की डिविजिबिलिटी, जैसे नाइन, लेकिन यहाँ पे मैंने ब्रैकेट में लिखा है ten to the power minus one, क्योंकि यहाँ पे कुछ पैटर्न चल रहे होते हैं, उन पैटर्न को हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं, इसलिए मैं इस तरह से लिखता जा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ टेन की पावर वन है और उसमें से हमें एक माइनस करके बना रहे हैं तो नंबर हमें मिलता है नाइन। तो बेसिकली हम डिविजिबिलिटी देख रहे हैं नाइन की। तो नाइन की तो बहुत आसान होती है, बेसिक वाली प्रॉपर्टी भी आपको पता है। या तो इसके लिए हम डिजिट सम का प्रयोग कर सकते हैं, पहला तरीका डिजिट सम, और वही बेस्ट तरीका होता है नौ सेट डिविजिबिलिटी को चेक करने का, ठीक है। पर यहाँ पे मैं आपको कुछ और एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। कोई भी नंबर आपको दिया हो, जैसे नंबर को हम ले लेते हैं two four three nine two one, मान लेते हैं कि ये हमारा नंबर है और मुझे डिविजिबिलिटी चेक करनी है, तो मुझे पता है डिजिट्स हमसे मैं चेक करता जाऊंगा, सारे डिजिट्स को हम ऐड करते जाएंगे, आखिरी में जो एक नंबर हमारा सिंगल डिजिट का बचेगा वही हमारा इसका रिमाइंडर बन जाने वाला है। पर ये जो अलग से तरीके से लिखा हुआ है इसका क्या मतलब होता है, अगर मैं इस तरीके की बात करूं, क्योंकि इस तरीके को ही हम आगे फॉलो करने वाले हैं, तो नाइन तो हमारा स्पेशल केस है, हमें पता है डिजिट्स डिजिट्स हम लगाएंगे सॉल्व कर देंगे, पर ये तरीका आप समझिए, पैटर्न इससे आपको आइडेंटिफाई होगा जब आप एंड ऑफ द क्लास में आज पहुंचेंगे। टेन की पावर वन है, मतलब इस वन का कुछ लेना देना है, तो जब भी टेन की पावर में से आप एक को घटाते हैं तब हम डिविजिबिलिटी के लिए क्या करते हैं, एक एक डिजिट का बंडल बनाते हैं। तो चूंकि टेन की पावर वन है इसलिए इस पावर का सारा खेल है, पावर वन है इसलिए जो बंडल हम बनाएंगे वो एक एक डिजिट का होगा। बंडल का क्या मतलब, और बंडल हम बनाते किस तरफ से, हमेशा इस तरफ से, यूनिट से शुरू करते हैं, यूनिट डिजिट से, और इस तरफ हम जाते हैं। तो बंडल हमेशा अगर हम नंबर को देखें तो यूनिट से शुरू होके लेफ्ट हैंड साइड तक, लेफ्ट हैंड साइड की तरफ जाएगा। अब हमें बनाना है पावर अगर एक है तो एक एक डिजिट का, तो यहाँ पर एक डिजिट का एक बंडल, ये दूसरा बंडल, ये तीसरा बंडल, ये चौथा बंडल, पांचवा बंडल और छठा बंडल। अब इन बंडल्स को हम क्या करते हैं, जब टेन की पावर में से हम कुछ एक माइनस कर रहे होते हैं तो इन्हें हम ऐड करते हैं, प्लस प्लस प्लस।
यही चीज़ आप डिजिट सम में भी कर रहे होते हैं। तो डिजिट सम का तरीका कहाँ से आया? यहीं से निकल के डिजिट सम का तरीका आया है। तो ये चीज़ मैं आपको बताना चाहता था कि हम इस तरह से बंडल्स कैसे बना रहे होते हैं टेन की पावर को देख के। और जब टेन की पावर में से हम कुछ माइनस कर रहे होते हैं तो सारे बंडल आपस में ऐड होते हैं। बस अभी के लिए आपको इतना समझना है। अब हम आगे चलते हैं। ये हमें क्वेश्चन दिया है फाइंड रिमाइंडर व्हेन इतनी बड़ी डिजिट, इतना बड़ा नंबर जो है इसे हम डिवाइड करेंगे नाइन से। तो हमें पता है सबसे आसान तरीका क्या है, डिजिट सम लगाना, तो उसे हम लगाते जाएंगे। नाइन को हम देखेंगे और उसे हम हटाते जाएंगे। एक तरीका तो है कि आप सारे डिजिट को ऐड करते जाइए, सिंगल डिजिट बना दीजिए, सबको ऐड करते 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 जो आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। पर और फास्ट तरीका क्या है कि जहां जहां आप नाइन बना सकते हो उस नाइन को आप हटाते जाइए। जैसे एक तो नाइन यहीं पे दिख गया तो नाइन को मैं हटा दूंगा, इस एट के साथ एक वन को हटा दूंगा, एट और वन नाइन मुझे दे देगा। इस छः के साथ मैं इस तीन को हटा देता हूँ, ये भी मुझे नाइन दे देगा। फिर चार और दो छः और सात आठ नौ, तो दो चार और एक एक एक, ये भी सारा हट गया। तो यहाँ पर रिमाइंडर मुझे कितना मिला, जीरो। ये नंबर कंप्लीटली नाइन से डिविजिबल है, इसलिए रिमाइंडर होगा हमारा जीरो। तो आप डिजिट सम से प्लस करके जिस भी जो भी तरीका आपको आता हो उस तरीके से कर लीजिए, पर यह सबसे फास्ट तरीका होता है कि जितनी डिजिट आपको दिख, दिखती जाती हैं उन्हें आप ऐड करते जाइए, जैसे जैसे नाइन बनता जाए उनको आप हटाते जाइए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट। डिविजिबिलिटी का रूल है टेन की पावर वन प्लस वन। तो पिछला हमने देखा टेन की पावर वन माइनस वन, अब हम बात करना चाहते हैं टेन की पावर वन प्लस वन। तो टेन की पावर प्लस वन हमें देता है इलेवन, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं इलेवन की डिविजिबिलिटी। तो वो भी आपको पता है, आप अल्टरनेट नंबर्स को राइट से राइट से शुरू करते हैं और प्लस माइनस प्लस माइनस करते जाते हैं। अब वो चीज़ आती कैसे वो मैं आपको बता दूं। अगेन यहाँ पे हम कोई भी रैंडम नंबर चूज कर लेते हैं, two four three six five one, मान लेते हैं कि ये हमारा नंबर है। तो मुझे पता है मैं यहाँ पे बंडल बनाना चाहता हूँ, तो बंडल के लिए कितनी कितनी डिजिट का बंडल बनेगा वो कौन डिसाइड करता है, टेन की पावर डिसाइड करता है। तो टेन की पावर वन है मतलब एक एक डिजिट का यहाँ पर भी बंडल बनेगा। तो एक बंडल ये हो गया, एक बंडल ये हो गया, उसी तरह से एक एक डिजिट के यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः बंडल बन गए हमारे। अब हम यहाँ पे प्लस करेंगे या माइनस करेंगे, तो हम राइट मोस्ट डिजिट से शुरू करते हैं, यूनिट डिजिट से शुरू करते हैं और इस तरफ मूव करते हैं, जैसा हमने ऊपर देखा था। ये सारे रूल्स के साथ इसी तरह का फॉलो होगा। तो सबसे पहले को हम करेंगे प्लस, दूसरे को हम करेंगे माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस। यही होता है हमारा इलेवन का, जैसा हम हमेशा से करते आ रहे हैं स्कूल डेज से।
कि इस वाले डिजिट को हम प्लस करते हैं, अगले डिजिट को माइनस करते हैं, फिर प्लस फिर माइनस। तो ये प्लस माइनस कब हो रहा है? जब टेन की पावर में कुछ वन को आप ऐड कर रहे होते हैं। जब आप टेन की पावर में से वन को घटाएँगे तब सारे बंडल्स को हम ऐड करते हैं, जैसा हमने ऊपर देखा। और टेन की पावर, टेन की पावर में से जब आप कुछ वन को ऐड करते हैं उसमें, तब आप बंडल्स को alternatively plus minus plus minus करते जाते हैं। स्टार्टिंग आप करते हैं यूनिट डिजिट से और साइन रहेगा उसका प्लस। अब हम इस चीज़ को लगाना चाहेंगे अपने क्वेश्चन में, तो हमें अगेन निकालना है इस नंबर का रिमाइंडर निकालना है जब हम इसे 11 से डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस नंबर को नीचे लिख लेते हैं ताकि थोड़ी क्लैरिटी हो जाए। One two four six eight nine eleven और 13। ये मैंने नंबर को थोड़ा एक्सपांड करके लिख लिया। अब मुझे पता है 11 से मुझे डिवाइड करना है, 10 की पावर वन प्लस वन है तो एक एक मेरा डिजिट बनेगा, मतलब एक एक अल्टरनेट पे मैं प्लस माइनस करता जाऊंगा। बंडल कितने कितने का बनेगा, एक एक डिजिट का बनेगा। शुरू करूंगा यूनिट डिजिट से प्लस साइन के साथ, तो इसे मुझे करना है प्लस, इसे करना है माइनस, वन को करना है प्लस, इस वाले वन को माइनस, इसे plus minus plus minus plus और माइनस। तो हर एक बंडल को मैंने अल्टरनेटिवली प्लस माइनस करना शुरू किया। अब या तो आप एक एक डिजिट को लीजिए, जैसा आप बेसिक करते जा रहे थे कि थ्री को आप ऐड करेंगे वन में, फिर नाइन में, फिर सिक्स में, फिर टू में, और फिर उसमें से आप माइनस करेंगे ये one one eight four one को। ये एक तरीका हुआ। दूसरा तरीका, जब मुझे इंडिविजुअल डिजिट्स को ही प्लस माइनस करना है तो मैं अगेन इस तरह के जो एडजेसेंट डिजिट हैं उनको भी मैं देख सकता हूँ, वहाँ पे भी मैं प्लस माइनस करता जा सकता हूँ। तो वो मैं आपको करके दिखा देता हूँ। अगर यहाँ पे मैं देखूँ तीन और माइनस वन तो ये मुझे देगा प्लस टू, वन और वन में ये मुझे देगा ज़ीरो, नाइन और एट में ये मुझे देगा प्लस वन, सिक्स और फोर में ये मुझे देगा प्लस टू, टू और माइनस वन में ये मुझे देगा प्लस वन। अब इन्हें मैं ऐड कर दूंगा तो दो, दो चार और दो छः, तो यहां से मुझे मिला छः जो कि आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी, मतलब जब हम इस नंबर को 11 से डिवाइड करेंगे तो हमें छः रिमाइंडर वहां पे मिलेगा। तो ये तरीका आप देखिए नॉर्मल तरीके से थोड़ा हटकर है, इसीलिए फास्ट काम कर रहा है। एक एक डिजिट को आप पकड़ के चलेंगे तो आप जबरदस्ती के कैलकुलेशन में फंसेंगे। एडजेसेंट डिजिट को आप देखते जाइए, क्योंकि हमें एक एक डिजिट का ही तो प्लस माइनस करना है, तो हम क्यों ना आसपास वालों को करते जाएं और फिर जो आंसर आएगा उसे हम फाइनली ऐड कर देंगे। ठीक है, तो ये तरीका हुआ। अब हम आगे चलते हैं, दस की पावर्स को हम बढ़ाते जा रहे हैं।
अब यहाँ पे 10 की पावर आ गई है दो तो 100 में से हम वन माइनस कर रहे हैं तो चेक करेंगे हम डिविजिबिलिटी 99। तो हमने शुरू किया 9 से, फिर हमने देखा 11 को, अब हम देख रहे हैं 99 को। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो दो आ रहा है, मतलब अगर मैं यहाँ पे एक नंबर को लिखूं, अगेन यहाँ पे मैं रैंडम नंबर को ये ऐसे लिख देता हूँ, three one two nine five eight seven, दो दो चार दो छः और एक सात। मान लेते हैं कि सात डिजिट का कोई नंबर है और उसकी मुझे डिविजिबिलिटी चेक करनी है 99 को लेकर। अब इसका क्या मतलब है? तो सबसे पहले हम देखेंगे बंडल को। 10 की कितनी पावर है? दो पावर है, तो मेरा बंडल रहेगा कितनी? दो दो डिजिट का बनेगा। स्टार्ट कहाँ से करते हैं हम? यूनिट डिजिट से। तो यहाँ पे हम बंडल बनाते चलते हैं। एट और सेवन का एक बंडल बनेगा, नाइन और फाइव मतलब नाइन्टी फाइव एक बंडल हो जाएगा, वन और टू अगेन ट्वेल्व का बंडल मतलब इन दोनों डिजिट का बंडल बन जाएगा। अब बचा थ्री, थ्री के पास तो कुछ है नहीं, तो वहां पे हम जीरो एज्यूम कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम जीरो लिख दें तो कोई फर्क तो पड़ता नहीं है, है ना। तो ये भी हो गया हमारा दो डिजिट का, तो थ्री जीरो थ्री, ये भी हो गया हमारा दो बंडल। अब ये दो दो डिजिट के बंडल हम क्यों बनाते हैं? क्योंकि दस की पावर यहाँ पे दो चल रही है इसलिए। प्लस दस की पावर में से आप एक को माइनस कर रहे हैं, तो जब भी आप दस की पावर में से एक को माइनस करते हैं तो अब ये जो बंडल है इन्हें आप आपस में ऐड कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे साइन क्या चलेगा हमारा सब पे प्लस। अगर 10 की पावर में हम एक को ऐड करेंगे तब हम प्लस माइनस प्लस माइनस इस तरह से प्रोसीड करेंगे, जैसे हमने 11 के केस में देखा था। तो ये तरीका है चेक करने का। अब हम इन नंबर्स को 87 को ऐड करूंगा 95 में, फिर जो रिजल्टेंट आएगा उसमें ऐड करूंगा मैं 12 को, फिर उस रिजल्टेंट में ऐड करूंगा मैं 3 को। ऐसे जो नंबर आएंगे उन्हें हम ऐड करते जाएंगे जब तक कि हमें दो डिजिट का नंबर ना मिले। वो जो दो डिजिट का नंबर अल्टीमेटली मिलेगा वही बचेगा हमारा रिमाइंडर जब हम 99 से इस नंबर को डिवाइड करेंगे। अब ये कैसे काम करता है इसका भी हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। अगेन इस नंबर का मुझे, इस नंबर को मुझे डिवाइड करना है 99 से और रिमाइंडर निकालना है। तो इस नंबर को पहले मैं थोड़ा सा अलग-अलग करके लिख लेता हूं, एक्सपांड करके लिख लेता हूं। One two four six eight nine eleven और 13। तो इस नंबर को मैंने यहाँ पे लिख लिया। अब मुझे पता है ten to the power two minus one का केस है, क्योंकि 99 से हम इसे डिवाइड कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं बनाऊंगा बंडल। बंडल कहाँ कहाँ बनेगा? दो दो डिजिट का यहाँ पे बंडल बनेगा। तो पहला बना 13 का बंडल, 11 का बंडल, 89 का बंडल फोर्टी सिक्स का बंडल और ट्वेल्व का बंडल। अगर एक डिजिट और होती यहाँ पे, क्योंकि तो इवन डिजिट हो गई सारी, दो दो का, एक डिजिट और होती तो उसके आगे मैं जीरो लिख देता। स्टार्टिंग करता मैं यूनिट डिजिट से, हमेशा बंडल बनेगा भी यूनिट डिजिट से, प्लस माइनस का साइन भी हम देना शुरू करेंगे हमारी left most left most bundle से, इस वाले बंडल से। अब चूंकि ten to the power ten की किसी पावर में से हम वन माइनस कर रहे हैं तो यहाँ पे हमें सारा साइन लगाना होता है प्लस का, प्लस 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 और यहाँ पे भी प्लस। अब इन बंडल्स को हम ऐड करते जाएंगे, तो किसी भी ऑर्डर में ऐड कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब ये इंडिविजुअल नंबर हो गए बारह, forty six, eighty nine, eleven, thirteen, इन्हें हम ऐड कर देंगे। तो सबसे फास्ट कैसे कर सकते हैं, एटी नाइन और 11 ये हमें कितना दे देंगे, हंड्रेड। फोर्टी सिक्स और ट्वेल्व, फोर्टी सिक्स में दस जोड़ेंगे तो फिफ्टी सिक्स और टू फिफ्टी एट, और यहाँ पे एक मात्र बचेगा हमारे पास थर्टीन। इससे हम तीनों को हमें ऐड कर लेना होता है। यहाँ से हमें मिलेगा ग्यारह, ये हो जाएगा सात, यहाँ से हमें मिलेगा एक। वन सेवेंटी वन मुझे मिला, लेकिन हमें डिवाइड करना है 99 से, तो अगेन 171 में इसमें भी हम सेम चीज़ लगा देंगे। हमारे पास बचा 171। इसमें भी हम बंडल बनाएंगे तो यहाँ से 71 का एक बंडल बन जाएगा, यहाँ पे एक ज़ीरो लिख देते हैं और ये ज़ीरो वन का दूसरा बंडल बन जाएगा। इन्हें भी हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। जैसे हम नाइन के केस में क्या करते हैं, इसी तरह से करते हैं। अगर नाइन से बड़ा दो डिजिट का नंबर होता है तो उन डिजिट्स को भी हम आपस में ऐड करने लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे बंडल एक एक का रहता है, इसलिए हम डिजिट्स को ऐड कर रहे होते हैं। यहाँ पे बंडल दो दो का है, इसलिए पूरे पूरे दो के बंडल को हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, इसलिए 71 वाले बंडल में हम ऐड कर रहे हैं जीरो वन वाला बंडल। ये हमें क्या देगा, 72, 72, यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो option number A correct answer है। तो ये तरीका है 99 से करने का। तो जो इंपॉर्टेंट चीज चल रही है वो ऑब्जर्वेशन चल रही है कि हम 10 की पावर्स में काम कर रहे हैं, एक को कम कर रहे हैं, एक को ज़्यादा कर रहे हैं। इसी तरह से हमने देखा 9 के लिए, 11 के लिए, 99 के लिए। तो अब आप गेस कर सकते हैं कि अब अगला नंबर कौन सा देखने वाले हैं, टेन स्क्वायर प्लस वन। तो चलिए उसको भी देख लेते हैं। Divisibility by ten square plus one मतलब वन थाउजेंड वन। और वन थाउजेंड वन के लिए पैटर्न आपको अब धीरे धीरे समझ में आने लग गया कि हम क्या कर रहे हैं। तो अब हम थोड़ा फास्ट हो सकते हैं। तो नंबर हम एज्यूम कर लेते हैं five eight three nine two six one. ये नंबर मैंने एज्यूम कर लिया। टेन की पावर टू है तो बंडल मेरे दो दो के बनेंगे, तो sixty one, ninety two, eighty three, five के आगे कुछ नहीं है तो ज़ीरो जोड़ दो, ज़ीरो फाइव, ये सारे मेरे बंडल बन गए। अब मुझे डालना है प्लस माइनस का साइन, तो दस की पावर में आप एक को ऐड कर रहे हैं तो जब ऐड करते हैं तो वो ग्यारह वाला केस बनता है, इसलिए प्लस माइनस प्लस माइनस हमें करना है। शुरुआत करेंगे, सबसे शुरुआत इस वाले साइड के बंडल से, तो यहाँ पे हम लिखेंगे प्लस, यहाँ पे माइनस, फिर प्लस और फिर यहाँ पे माइनस। इस तरह से हम इसे चेक करेंगे। अब इसी का हम एक क्वेश्चन करके देखते हैं तो इस तरीका आपको वहाँ पे क्लियर हो जाएगा। इस नंबर को हमें डिवाइड करना है 101 से। तो अगेन मैं इस नंबर को थोड़ा सा दूर दूर करके लिख देता हूँ डिजिट्स को। One two four six eight nine eleven और थर्टीन। ये मेरे पास डिजिट्स आ गई। अब मैं बंडल बना देता हूँ। Thirteen, eleven, eighty nine, forty six, twelve. अब मैं इनके ऊपर साइन डाल देता हूँ। Plus minus plus minus plus. तो ये चीज़ अब हमें यहाँ पे करनी है। अब अगेन यहाँ पे आप देखेंगे प्लस माइनस हमें करना है इन पूरे नंबर्स का, दो दो के डिजिट का। तो चाहे तो आप प्लस प्लस एक साथ और फिर उनमें आप माइनस करते जाइए, या फिर एडजेसेंट नंबर जो हैं उनके साथ भी आप डील कर सकते हैं। जैसा आपको कंफर्टेबल लगे आप वैसा करिए। अब अगर मैं बात करूं 13 और 11 एडजेसेंट बंडल्स को मैं देख लेता हूं, मुझे आसान लग रहा है इसलिए मैं इस तरह से कर रहा हूं। यहां से दोनों से मुझे मिलेगा 13 और 11, प्लस का 13 है माइनस का 11 है तो प्लस टू मुझे यहां से मिलेगा। अब अगर मैं इन दोनों बंडल्स को देखूं तो ये वाला प्लस है, ये वाला माइनस है, छः में नौ में से छः घटाएंगे तो हमें तीन मिलेगा और आठ में से चार घटाएंगे तो यहाँ पे हमें चार मिलेगा। और ये प्लस का होगा कि माइनस का, तो ये भी होगा हमारा प्लस का। एकमात्र बचा हमारे पास प्लस, तो उसे भी हमें ऐड कर देना है, प्लस ट्वेल्व। ये हमें तीन नंबर मिल गए, इन्हें हम ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे 43 में 10 आप जोड़ेंगे तो आपको मिलेगा 53, 53 में आप दो जोड़ेंगे तो 55 और उसमें दो जोड़ेंगे तो 57। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमें देखना है डिविजिबिलिटी बाय ट्रिपल नाइन। अब यहाँ पे 10 की पावर क्या आ रही है 3, उसमें से हम एक को घटा रहे हैं। तो यहाँ पे भी आपको पता है जो हम बंडल बनाएंगे वो कितने कितने डिजिट के बनेंगे। अब यहाँ पे जो बंडल बनेंगे, अब नंबर्स ना लिख के आइडिया आपको लग गया है, तो तीन तीन डिजिट के बंडल बनेंगे। फिर भी मैं लिख देता हूं ताकि क्लैरिटी रहे हमारी हमेशा। नंबर ले लेते हैं सेवन, नंबर ले लेते हैं seven eight three five four one और एक नाइन। ये हम यहाँ पे बंडल ले लेते हैं। अब हम टेन की पावर थ्री में काम कर रहे हैं तो यहाँ पे जो बंडल बनेंगे वो कितने कितने डिजिट के बनेंगे। टेन की पावर थ्री है तो हम तीन तीन डिजिट के बंडल बनाएंगे। तो फोर वन नाइन का एक बंडल बनेगा, एट थ्री फाइव का एक बंडल बनेगा, अकेला बचा सेवन तो अज्यूम कर लीजिए आगे दो जीरो लगे हुए हैं तो जीरो जीरो सेवन, ये हमारा तीसरा बंडल बन जाएगा। अब टेन की पावर में से आप एक को घटा रहे हैं तो इन बंडल्स को हम आपस में क्या करेंगे, ऐड करेंगे, जैसा हम नाइन के केस में करते हैं। यहाँ पे प्लस, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे प्लस, जो बंडल्स आएंगे अगेन हम उन्हें ऐड करते जाएंगे तीन तीन डिजिट बना के, जब तक कि हमारा नंबर ट्रिपल नाइन से छोटा ना हो। इस चीज़ को हम अप्लाई करके देख लेते हैं इस वाले नंबर पे। तो अगेन सेम नंबर है, उसे हमें डिवाइड करना है ट्रिपल नाइन से, तो इसे हम फिर से यहाँ पे लिखेंगे One two four six eight nine eleven और थर्टीन। अब यहाँ पे टेन की क्यूब, टेन की पावर थ्री माइनस वन है, तो तीन तीन का मुझे बंडल बनाना है। तो बंडल मेरा कैसा दिखेगा? वन वन थ्री का एक बंडल बनेगा, एट नाइन वन का एक बंडल बनेगा, टू फोर सिक्स का तीसरा बंडल बनेगा, और ज़ीरो है तो आगे दो डिजिट में ज़ीरो ज़ीरो ले लेता हूँ, तो ज़ीरो ज़ीरो वन का मेरा तीसरा बंडल बन जाएगा। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इन बंडल्स को ऐड करूँगा, क्योंकि टेन की पावर में से हम एक को घटा रहे होते हैं। तो यहाँ पे हम प्लस, यहाँ पर भी प्लस, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे प्लस। तो basically one one three, eight nine one, two four six और ज़ीरो ज़ीरो वन को मुझे ऐड करना है। क्लैरिटी के लिए इसे मैं नीचे लिख देता हूँ। तो हम लिख लेते हैं एट नाइन्टी वन में हमें ऐड करना है टू फोर्टी सिक्स, उसमें हमें ऐड करना है वन वन थ्री और चौथा बंडल है हमारा ज़ीरो ज़ीरो वन का। ट्रिपल नाइन है, टेन की पावर समथिंग माइनस वन है, इसलिए हम यहाँ पे सारे बंडल्स को ऐड कर रहे होते हैं। इसे अगर हम देखें तो 10 और 11 यहाँ पे हमें मिलेगा एक, ये बन जाएगा 10, यहाँ से हमें मिलेगा 15, यहाँ पे कैरी हो जाएगा एक, ये होता 10, यहाँ पे 12। अब मुझे मिला वन टू फाइव वन, तो इस वन टू फाइव वन को मैं अगेन साइड में लिख दे, लिख लेता हूँ वन टू फाइव वन, क्योंकि ये वन टू फाइव वन जो है ट्रिपल नाइन से बड़ा है, इस वजह से मुझे एक बार ऑपरेशन और करना पड़ेगा। अब इस one two five, one two five one में तीन तीन डिजिट हम बनाएंगे, तो आगे लिख लेंगे ज़ीरो ज़ीरो इस तरह से। फिर इन दोनों को हमें ऐड करना होता है, तो 251 में ऐड करूंगा मैं वन, तो वो मुझे देगा 252। अब अगर मैं ऑप्शंस देखूं तो यहाँ पे 252 नहीं है, इसका मतलब ऑप्शंस हमारे गलत दिए हुए हैं। लास्ट वाला जो हमारा नंबर है इसे आप मान लीजिए 252, अब ये हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, तो 251 आया था और एक बंडल हमारा वन का था, इसलिए 251 में हम ऐड वन को ऐड करेंगे और हमें आंसर मिलेगा 252। तो डी वाले ऑप्शन को आप यहाँ पे करेक्ट कर लीजिएगा। अब हम चलते हैं अगली डिविजिबिलिटी पे। 10 की पावर थ्री को अब हम देखना चाहते हैं, 10 की पावर थ्री को अब हम देखना चाहते हैं। तो लॉजिक अगेन सेम रहेगा, 10 की पावर जा रही है और उसमें प्लस ऐड कर रहे हैं, तो बंडल तो हमारे तीन तीन के बनेंगे, लेकिन हम उसमें अब सबको ऐड ना करके बंडल्स को प्लस माइनस करेंगे। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब इसका मैं यहाँ पे एग्जाम्पल नहीं लिखूंगा क्योंकि अब आपको पैटर्न समझ में आने लग गया होगा। सीधा हम क्या करेंगे, इसका क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो हमें डिवाइड करना है इस नंबर को 1001 से। तो हमें पता है 10 की पावर थ्री जा रही है और उसमें वन को ऐड कर रहे हैं, तो पहले इस नंबर को मैं अलग अलग करके लिख देता हूँ, one two four, six, eight, nine, eleven और थर्टीन। ये हमारा पूरा नंबर था। अब तीन तीन के मुझे यहाँ पे बंडल बनाने हैं, तो वन वन थ्री का एक बंडल बनेगा, एट नाइन्टी वन का एक बंडल बनेगा, टू फोर्टी सिक्स का एक बंडल बनेगा और यहाँ पे दो जीरो दो जीरो आगे लगा दें तो जीरो जीरो वन का एक बंडल बनेगा। अब टेन की पावर थ्री में हम एक को ऐड कर रहे हैं, ग्यारह जैसा केस बन रहा है, इसलिए प्लस माइनस प्लस और यहाँ पे माइनस। अब अगर हम इन बंडल्स को देखें तो 891 नेगेटिव का है और यहाँ पे वन है, तो नेगेटिव वाला टोटल कितना हो गया हमारा 892। अब अगर हम यहाँ पे पॉजिटिव वाला बंडल देखें तो वो हमें मिलेगा छः और तीन नौ, चार और एक पाँच, दो और एक तीन। यहाँ पे ये वाला नेगेटिव है तो इन दोनों को जब हम आपस में ऐड करेंगे तो वो हमें देगा बारह में से नौ घटाना है तो तीन, यहाँ पे बन जाएगा आठ, आठ में से पाँच घटाएंगे तो तीन, यहाँ पे आठ ही रहेगा तो आठ और तीन पाँच विथ नेगेटिव साइन, क्योंकि जो बड़ा नंबर है वो नेगेटिव है। तो माइनस फाइव थ्री थ्री हमारा यहाँ पे रिमाइंडर आ रहा है, लेकिन रिमाइंडर कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। तो अब पॉजिटिव वाला निकालने के लिए हम क्या करें, डिविजर को हम ऐड कर देते हैं। तो बेसिकली हम जो हमारा डिवाइज़र है 1001, उसमें हमें इस नेगेटिव रिमाइंडर को ऐड करना पड़ता है, या कहें इस नेगेटिव रिमाइंडर में हमें उस डिविजर को ऐड करना पड़ता है ताकि हमें पॉजिटिव रिमाइंडर मिले। तो यहाँ से हमें माइनस करना है 533 को। अब हम अगर इसे देखें तो यहाँ हो जाएगा 11 में से तीन जाएंगे आठ, नौ में से तीन जाएगा छः, नौ में से पाँच जाएगा चार। फोर सिक्सटी एट मेरा पॉजिटिव रिमाइंडर है और यही हमारा आंसर हो जाएगा। Option number B is correct option. तो ये सब हमने देखा 1001 के लिए। अब ये 1001 स्पेशल नंबर है, आपको पता है कि ये स्पेशल नंबर है क्योंकि पिछले क्लास में हम देख चुके हैं। तो यहाँ पे अब कंसेप्ट चलने लगता है कंबाइंड डिविजिबिलिटी का, वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। कंबाइंड डिविजिबिलिटी, अब इस बात का क्या मतलब है कंबाइंड डिविजिबिलिटी का, इससे पहले हम एक बॉक्स में डाल देते हैं ताकि आपको बाद में ध्यान रहे। अगर आप इस 1001 को देखें और इसके अगर मैं फैक्टर्स को देखूं जो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, तो वो मुझे क्या मिलते हैं। 1001 के फैक्टर्स मुझे क्या मिलते हैं, 7 मुझे दिखता है, 11 उसमें मुझे दिखता है और 13 उसमें मुझे दिखता है। ये मुझे 1001 में दिखते हैं। तो बस यही चीज़ चलती है। ये जो डिविजिबिलिटी का रूल अभी हमने देखा है जिससे हमने नीचे सॉल्व किया, सेम कंसेप्ट हम सात के लिए भी लगा सकते हैं, ग्यारह के लिए भी लगा सकते हैं, तेरह के लिए भी लगा सकते हैं। अब ग्यारह का तो हमें एक अलग से केस पता है, तो हम ग्यारह का एक नॉर्मल वाला जो हमें इजीली सॉल्व रहेगा उसके लिए यूज़ करेंगे। लेकिन हम चाहें तो थर्टीन की भी डिविजिबिलिटी चेक कर सकते हैं, सेवन की भी डिविजिबिलिटी चेक कर सकते हैं यूजिंग 1001। यही कहलाती है combined डिविजिबिलिटी। कहने का मतलब अगर कोई बड़ा सा नंबर मुझे दिया जाता जिसकी डिविजिबिलिटी या उसे डिवाइड करना होता मुझे तेरह से और रिमाइंडर निकालना होता, तब उस केस में क्या करता, मुझे तेरह का तो कोई अलग से मुझे पता नहीं है डिविजिबिलिटी रूल क्या हो सकता है। ऐसे केसेस में हम यूज़ करते हैं 1001 को। तो पहले उस नंबर को मैं 1001 से डिवाइड करता, फिर जो रिमाइंडर आता उसको मैं 13 से डिवाइड करता। अब ये कैसे काम करता है, इस चीज़ को आप ऐसे समझिए। कोई भी नंबर हो, जैसे 12 को हम लेते हैं, 12, कोई भी नंबर हो जिसे 12 पूरी तरह से डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं 12 के फैक्टर्स को देखूं, 2, 3, 4, 6, ये 12 के प्रॉपर फैक्टर, फैक्टर्स हैं। तो अगर 12 किसी नंबर को डिवाइड करता है तो उसके फैक्टर भी उस नंबर को आराम से इजीली डिवाइड करेंगे पूरी तरह से, ये मुझे पता है। दूसरा एक और चीज़ अगर मैं बोलूँ, कोई नंबर है जिसे 12 से डिवाइड करने पे कुछ रिमाइंडर बचता है, और फिर मैं पूछूं अगर उसी नंबर को इन फैक्टर्स में से किसी से मैं डिवाइड करूं तो कितना रिमाइंडर बचेगा, तो आप देखेंगे जो जितने 12 का क्वोशंट है वो तो पूरा डिविजिबल है, बचे हुए रिमाइंडर को ही हमें डिवाइड करना पड़ेगा इस फैक्टर से। तो वही कंसेप्ट यहाँ पे भी चलता है। तो क्वेश्चंस में जब भी हमसे 7 या 13 की डिविजिबिलिटी इस तरह से पूछी जाएगी, तब हम 1001 से पहले उस नंबर को डिवाइड करके रिमाइंडर निकालेंगे, फिर उस रिमाइंडर को हम डिवाइड कर देंगे 7 या 13 से, जिसकी भी हमें देखना होगा, और उसका रिमाइंडर हम फाइनली देखेंगे। तो ये कहलाता है combined डिविजिबिलिटी। ये चीज़ अभी जब हम आगे रिमाइंडर वाले और क्वेश्चंस करेंगे तब वहाँ पे देखेंगे, पर अभी के लिए आपको समझ में आना चाहिए कि हम कहाँ पर क्या काम कर रहे हैं। उसी तरह से अगर मैं यहाँ पे ट्रिपल नाइन को भी बता दूँ, ट्रिपल नाइन का क्या मतलब होता है? ट्रिपल नाइन का मतलब है यहाँ पे हम 9 और ट्रिपल वन की बात कर रहे हैं, ये मतलब हुआ। तो 9 का तो हमें पता है, एक अच्छा सा रूल छोटा सा हमारे पास ऑलरेडी है ही। अगर ट्रिपल वन की डिविजिबिलिटी पूछी जाती तो पहले मैं ट्रिपल नाइन से डिवाइड करता, फिर उससे डिवाइड करता। अब अगर मैं 111 को भी देखूं तो इसे भी मैं ब्रेक कर सकता हूं, 3 मल्टीप्लाई बाय 37। तो अगर मुझे मुझसे 37 के बारे में पूछता डिवाइड करने को, तो भी मैं ट्रिपल नाइन को यूज़ करता। दूसरा अगर मैं यहाँ से देखूं 9 और यहाँ पे थ्री इंटू थर्टी सेवन, मतलब यहाँ पे एक मुझे 27 भी दिख रहा है, 27 ट्रिपल नाइन वाले केस में। तो अगर 27 की डिविजिबिलिटी होती तो भी मैं ट्रिपल नाइन को यूज़ करता। तो ये होती है combined डिविजिबिलिटी। चीज़ें बहुत फास्ट काम करने लगती है जब हम इस तरीके को अप्लाई करते हैं। इसको हम आज की क्लास में नहीं करेंगे, हम अगली क्लास में करेंगे, पर आज मैं बना रहा हूँ आपका बेस ताकि आपको पता रहे कि हम क्या कर रहे हैं अगली क्लासेस में। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है जब हम आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे।
तो ये था थर्टी नाइन का आंसर था फोर सिक्सटी एट। अब हम चलते हैं लास्ट क्वेश्चन, हमें डिवाइड करना है इस नंबर को ट्वेंटी सेवन से। तो देखिए ट्वेंटी सेवन हमें ऑलरेडी यहाँ पे दिख ही गया। अब ट्वेंटी सेवन का कोई अलग से तो रूल हमें पता नहीं है। एक उसका ये होता है कि जो टोटल नंबर है वो ट्वेंटी सेवन से अगर सम करते जाएंगे तो वो ट्वेंटी सेवन के बराबर या उससे कम आना चाहिए, तो ही ये डिविजिबल होगा। पर इतना कौन कर पाएगा, वो तो बहुत मुश्किल पड़ जाएगा। आसान तरीका क्या है, मैं इसे ट्रिपल नाइन से पहले चेक कर लूँगा। जैसे इस नंबर को पहले मैं नीचे लिख लेता हूँ two three seven nine eight one और फोर। तो हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं कंसेप्ट ऑफ कंबाइंड डिविजिबिलिटी कि सत्ताईस का मुझसे पूछा है, लेकिन मुझे पता है कि इस नंबर का ट्रिपल नाइन से निकाल लेना ज़्यादा आसान है। तो पहले मैं ट्रिपल नाइन से इसका रिमाइंडर निकालूंगा और फिर उस रिमाइंडर को मैं डिवाइड कर दूंगा ट्वेंटी सेवन से, मुझे आंसर मिल जाएगा। तो हम निकालना चाह रहे हैं ट्रिपल नाइन के रेफरेंस से। ट्रिपल नाइन का मतलब होता है थ्री क्यूब माइनस वन, तो थ्री क्यूब तीन की पावर आती है, तो यहाँ पे जो आ, हमारा बंडल बनेगा वो तीन तीन डिजिट का बनेगा। इसके आगे हम लिख लेंगे डबल ज़ीरो, तो एक बंडल हमारा ये भी बन गया। क्योंकि हम टेन की क्यूब टेन की पावर में से एक को माइनस कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम सबको प्लस करेंगे आपस में, ये भी प्लस और ये भी प्लस। अब हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। नौ और दो ग्यारह और ये चार पंद्रह, पाँच कैरी जाएगा वन, तो सेवन और एक आठ और एक बचेगा हमारा नौ जो कैरी था, और फिर तीन और आठ हमारा हो जाएगा ग्यारह, तो one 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 nine five हमारे पास बचा। ये हमारा ट्रिपल नाइन से बड़ा है, तो अगेन हम क्या करेंगे, इस पर भी तीन तीन का बंडल बना देंगे, ये ज़ीरो ज़ीरो, ये हमारा बंडल बन गया। इनको फिर हमें करना पड़ेगा प्लस, तो अल्टीमेटली हमारे पास नंबर क्या मिलेगा, वन, दोनों को ऐड करेंगे तो नाइन्टी सिक्स। ये रिमाइंडर है जब हम इस नंबर को ट्रिपल नाइन से डिवाइड करेंगे तो। अब हमसे पूछा है ट्वेंटी सेवन, तो मुझे पता है ट्वेंटी सेवन तो इसका फैक्टर है, तो अगर ट्रिपल नाइन को डिवाइड करके मुझे वन नाइन्टी सिक्स मिलता है तो ट्वेंटी सेवन से डिवाइड करके क्या मिलेगा, तो मैं इस जो रिमाइंडर आया है इसे डिवाइड कर दूंगा ट्वेंटी सेवन से, ट्वेंटी सेवन। अब ट्वेंटी सेवन से इसे डिवाइड करना चाहें अगर हम तो दस बार जाएंगे तो दो सौ सत्तर हो जाएगा, और दो और कम, तो एक बार सात से ट्राई करके देखते हैं। Twenty seven seven one four zero forty nine, ये मुझे देगा वन एटी नाइन। ठीक है, यही क्लोजेस्ट जा रहा है, इससे ऊपर तो ज़्यादा हो जाएगा। तो सात बार अगर मैं इसे भाग दूं तो ये मुझे देगा वन एटी नाइन। कितना गैप आ रहा है दोनों में, सेवन। तो अल्टीमेटली मुझे मिला रिमाइंडर सेवन। यही हमारा आंसर हो जाने वाला है।
इसे हम कर देंगे टिक। तो ये फ़ायदा है कंबाइंड डिविजिबिलिटी का। अगर मैं अलग से 27 का कोई भी रूल डिवाइड यूज़ करूँ डिवाइड करने के लिए तो बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन में मैं फंस जाऊँगा। लेकिन मुझे पता है कि ये जो 27 है ये ट्रिपल नाइन का फैक्टर है, इसलिए मैं ट्रिपल नाइन का यूज़ करके उसका रिमाइंडर निकालूंगा, फिर जो रिमाइंडर आया ट्रिपल नाइन से उसे मैं डिवाइड करूँगा 27 से, वही मुझे दे देगा फाइनल मेरा आंसर। तो इस तरह से हम यूज़ करते हैं। प्लस ऐसे जो क्वेश्चन आएंगे रिमाइंडर के वो कुछ ना कुछ इसी लॉजिक बेस पे रहेंगे, या तो 27 आपको दिखेगा या फिर आपको यहाँ पे 37 दिखेगा या ट्रिपल वन या वन जीरो जीरो वन, इसमें आने वाले फैक्टर्स का कोई ना कोई मल्टी, आ, कोई ना कोई मल्टीपल ही आपको दिखने वाला है, तभी आप ये रूल लगा सकते हैं। और क्वेश्चंस भी इसी बेसिस पे आते हैं। अभी तक जो क्वेश्चन आए हैं एग्जैक्टली यही कंसेप्ट वहाँ पर अप्लाई हुआ है। कुछ भी अफलातून सा नंबर देख के आपको परेशान नहीं करते एग्जामिनर, कुछ लॉजिक चल रहा होता है। तो ये आज हमने देखा डिविजिबिलिटी रूल, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जितने नंबर्स का हमने देखा है डिविजिबिलिटी रूल वो आपको पता होना चाहिए, कैसे काम कर रहा है वो आपको पता होना चाहिए, और क्या फास्ट तरीका है उसे सॉल्व करने का वो आज हमने देखा। तो आज की क्लास को हम यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में।